साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji. आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज फिर से हाजिर हूँ मैं एक नई साखी के साथ। साध संगत जी, आज की साखी रूढ़िवादी परंपराओं पर आधारित है। चलिए सुनते हैं आज की साखी। साध संगत जी, सबके घरों में लाइटें लगते हुए देख विशु ने अपनी माँ से कहा कि माँ, हम अपने घर में लाइट कब लगाएंगे? तब माँ ने जवाब दिया कि बेटा, दिवाली के बाद। तब विशु ने कहा, लेकिन क्यों माँ, सबके यहाँ तो लाइटें अभी लग रही हैं। तब विशु की माँ ने कहा कि अपनी दादी से पूछो, वो ही बताएंगी। विशु अपनी दादी के पास चला गया और अपनी दादी से पूछने लगा कि दादी, हम लोग दिवाली क्यों नहीं मनाते? दादी ने कहा कि किसने कहा हम नहीं मनाते? ग्यारस को हम लक्ष्मी जी की पूजा करते हैं और पटाखे भी फोड़ते हैं। तब उदास होकर विशु ने कहा, लेकिन दादी, सब लोग तो दिवाली के दिन पूजा करते हैं, दिया जलाते हैं, पटाखे भी फोड़ते हैं, पर हम उस दिन क्यों नहीं मनाते? हम सभी लोगों से बाद में क्यों मनाते हैं? तब विशु की दादी ने उसे जवाब दिया कि बेटा, जब त्योहार के दिन परिवार में किसी की मौत हो जाती है तो उस त्योहार में गांठ लग जाती है, फिर हम उसे उस दिन नहीं मनाते, बाद में मनाते हैं। तब रुआंसे होते हुए विशु ने अपनी दादी को पूछा कि दादी, क्या हम कभी भी दिवाली सबके साथ नहीं मनाएंगे? तब दादी ने कहा कि जब गांठ खुल जाएगी तब हम मनाएंगे। विशु ने पूछा कि दादी माँ, गांठ कैसे खुलेगी? चलो मिलकर हम गांठ खोल देते हैं। प्यार से गोद में बिठाते हुए विशु को उसकी दादी ने समझाया कि बेटा, जब हमारे परिवार में दिवाली के दिन किसी बच्चे का जन्म हो जाए या परिवार में गाय भी अगर बच्चे को जन्म दे दे तो गांठ अपने आप खुल जाती है। लेकिन विशु ने उदास मन से अपनी दादी को कहा कि दादी, हमारे घर पर तो गाय हैं ही नहीं, फिर तो ऐसा कभी नहीं होगा। ये कहकर विशु उदास मन से अपने कमरे में जाकर बैठ गया। अब दादी को अपने पोते विशु का इस तरह से उदास होना अच्छा नहीं लग रहा था। दादी तो चाहती थी कि उनका पोता विशु भी सबके साथ दिवाली मनाए, लेकिन दादी मजबूर थी। तभी विशु की माँ ने विशु की दादी से कहा कि माँ जी, थाली लगा दी है, चलिए आप खाना खा लीजिए। लेकिन विशु की दादी ने कहा कि बहू, अभी ढक कर रख दे, बाद में खाना खाऊंगी। विशु की माँ ने कहा कि ये क्या माँ जी, विशु भी खाने के लिए मना कर रहा है और अब आप भी। तभी दादी कहने लगी कि क्या करूं बहू, मुझसे विशु का उदास चेहरा देखा नहीं जाता।
तब विशु की माँ अपनी सास से कहने लगी कि माँ जी, मैं भी जब इस घर में आई थी तो दिवाली के दिन सबके घर जगमगाते और अपने घर में अंधेरा मुझे भी अच्छा नहीं लगा था, लेकिन मैं तो बड़ी थी, मैं आपकी बात समझ गई, लेकिन विशु तो अभी बहुत छोटा है, उसे हम कैसे समझाएं। तब विशु की दादी ने अपनी बहू को कहा कि बहू, मैं भी जब इस घर में आई थी तब भी ऐसा ही होता था, मुझे भी बहुत बुरा लगता था और अपनी सासू जी से पूछने पर मुझे पता चला था कि तुम्हारे ससुर जी के दादाजी जो कि चौरानवे साल के थे, उनकी मृत्यु दिवाली के दिन ही हुई थी। विशु की माँ ने कहा कि फिर तो माँ जी वो अपनी आयु पूरी कर चुके थे। देखो ना, त्योहार आने के दो दिन पहले से ही घर में मातम छाने लगता है। विशु की दादी ने अपनी बहू से कहा कि मैं तो अपनी सासू माँ से कुछ नहीं कह पाती थी, उनकी मृत्यु के बाद तुम्हारे ससुर जी से एक बार कहा था इस दिवाली के त्योहार को शुरू करने के लिए, लेकिन तुम्हारे ससुर जी ने परंपराओं की दुहाई देकर दिवाली मनाने से इनकार कर दिया। तब विशु की माँ ने कहा कि माँ जी, अब तो ससुर जी भी नहीं हैं, तो क्या हम इन परंपराओं को तोड़ नहीं सकते? ये कोई ईश्वर की बनाई हुई परंपरा तो नहीं है, बनाने वाले भी हम ही हैं। आशा भरी नज़रों से विशु की माँ ने विशु की ओर देखते हुए कहा। विशु की दादी ने कहा कि हाँ बहू, चाहती तो मैं भी यही हूँ, पर कहीं तुम्हारे चाचा ससुर जी बुरा ना मान जाएं। तभी बाहर से आवाज़ आई कि मेरी क्या बात हो रही है। विशु की माँ ने कहा, अरे चाचा जी आप आइए, आपकी उम्र बड़ी लंबी है। तब चाचा जी कहने लगे कि मैं पटाखे लेने निकला था, तो मैंने सोचा कि भाभी से मिलता जाऊं, पहले से पटाखे लाकर रख देता हूं तो बच्चों को तसल्ली हो जाती है। लेकिन तुम लोग ये बताओ कि मेरी क्या बात हो रही थी, किस बात पर मैं बुरा मान जाऊंगा। हिचकते हुए विशु की माँ ने कहा कि चाचा जी, वो हम दिवाली के बारे में बात कर रहे थे, पर दादा की मौत का मातम हम कब तक मनाते रहेंगे, जबकि इतने समय तक तो वो कई जन्म ले चुके होंगे और कई बार मृत्यु को भी प्राप्त हुए होंगे। तब चाचा जी ने कहा कि दिव्या, तुम सही कह रही हो, मुझे भी ये सब अच्छा नहीं लगता। इस बात को कई पीढ़ियां बीत चुकी हैं। भाभी अब इस बात को भूलकर त्योहार का आनंद हमें और बच्चों को लेना चाहिए। खुश होते हुए विशु की माँ ने कहा कि फिर तो ठीक है चाचा जी, ये तो बहुत अच्छी बात है। चाचा जी ने कहा कि बहू, तुम पकवान बनाने की तैयारी करो। तभी विशु की दादी ने कहा कि इस बार पकवान मैं बनाऊंगी। और दादी ने अपने पोते को जोर से आवाज़ लगाई कि तभी विशु अपनी दादी के पास आकर कहने लगा कि जी दादी। दादी माँ ने कहा कि ये लो पैसे। तब विशु ने कहा कि दादी, इतने सारे पैसे? विशु की दादी ने कहा कि जा, अपने चाचा दादू के साथ बाजार में जाकर अपनी पसंद की रंग बिरंगी लाइटें लेकर आना, आज हमारा घर भी जगमगाएगा। विशु ने कहा कि सचमुच दादी, गांठ खुल गई क्या? तभी विशु की दादी ने कहा कि नहीं बेटा, गांठ खुल ही नहीं रही थी तो हमने गांठ ही काट दी। दादी की इस बात पर सभी खिलखिलाकर हंस पड़े। विशु की आंखों की चमक से दादी के मन में सैकड़ों दिए एक साथ जगमगा उठे। साध संगत जी, कितनी सही बात कही थी विशु की माँ ने कि ये परंपराएं कोई ईश्वर की बनाई परंपराएं तो है नहीं, हम इंसानों ने ही परंपराएं बनाई हैं और हम इंसान ही इन्हें तोड़ सकते हैं। आपको आज की साखी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मुलाकात होगी आप सभी से एक नई साखी के साथ। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.